अब बात आती है कि copyright की ये क्या registration process है। registration process बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले आपको क्या करना होता है, एप्लीकेशन फॉर्म फाइल करना होता है। जो भी copyright आपको लेना है उससे रिलेटेड जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको फाइल करना होता है। उस एप्लीकेशन फॉर्म में आपको नेम, एड्रेस, आपको ये भी डिक्लेयर करना होगा कि आप कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। फिर आपको जो क्रिएशन आपने बनाई है, जो नया प्रोडक्ट या सर्विस बनाई है, उसका टाइटल भी आपको लिखना होगा और आपकी लैंग्वेज क्या है, या आपने कोई बुक लिखी है तो बुक की लैंग्वेज क्या है, ये सारी बातें आपको एप्लीकेशन फॉर्म में फाइल करनी होगी। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको फीस प्लस चार कॉपी किस चीज की, आपकी क्रिएशन की, तो ये सारी चीजें आपको वहां पर ऑफिस में सबमिट करानी होगी। ऑफिस में जब सबमिट हो जाएंगी तो विद इन थर्टी डेज जब आपकी सारी चीजें वेरिफिकेशन हो जाती हैं, वेरीफाई हो जाती हैं, तो आपको विद इन थर्टी डेज के अंदर copyright registration सर्टिफिकेट इशू कर दिया जाता है। मतलब आपने फॉर्म भरा, फीस भरी, चार कॉपी सबमिट कराई, प्लस थर्टी डेज के अंदर आपको copyright के registration का सर्टिफिकेट इशू हो जाता है। तो ये थी हमारी registration process. अब तीसरा टॉपिक हमको स्टडी करना है कि इसकी टाइम Duration क्या रहती है। copyright आप कितना टाइम के लिए यूज कर सकते हो, मतलब अगर आपने एक बार registration कर लिया तो वो राइट आपका कितने वक्त के लिए है। तो अगर आप एक राइटर हैं या आर्टिस्ट हैं तो ये राइट आपका पूरा लाइफ टाइम रहने वाला है। जब तक आप जिंदा हैं तब तक copyright के ऊपर आपका ही राइट है। प्लस आपकी डेथ के साठ साल तक, सिक्सटी ईयर्स तक भी आपका copyright आपका ही रहता है। और अगर हम बात करें मूवीज की, फोटोग्राफ्स की या गवर्नमेंट वर्क्स की, इनकी केस के अंदर copyright कितना टाइम के लिए होता है, सिक्सटी इयर्स, ओनली सिक्सटी ईयर। कब से? जब वो पब्लिश हो जाती हैं। तो sixty years after the publication of the creative works, जैसे ही वो क्रिएटिव वर्क पब्लिश हो गया उससे लेकर आगे के साठ साल तक उसके ऊपर copyright का आप अधिकार, जो राइट है, यूज कर सकते हैं।